Hello my dear students, how are you all guys? I hope आप सभी सुपर डुपर बढ़िया हिट होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी क्लास को। सो नंबर सिस्टम के साथ में बात करने वाले हैं और ये हमारा पार्ट टू है। तो कल जो आप लोगों ने लेक्चर देखा था उसके अंदर मैंने पार्ट वन है जो करा रखा था। पार्ट टू का यहाँ पर मतलब सिर्फ इतना सा होगा कि आपने नाइन्टी परसेंट तक चीज़ें उसमें कर ली थी। अभी जो बचा हुआ पोर्शन है उसका तात्पर्य, उसका मतलब यहाँ पर सिर्फ इतना सा है आ, कि पार्ट टू के अंदर हमारा जो फ्रैक्शनल वाला पोर्शन है, यानी कि पॉइंट वाली वैल्यू, हम उसके ऊपर जो है कैसे ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे, तो वो चीज़ हम लोग यहाँ पर हैं जो बेसिकली देखने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए, अगर आपको लास्ट क्लास अच्छे से समझ में आ गई तो यार दोस्तों के साथ में शेयर कर दो उस लेक्चर को, है ना। हाँ, देखा तो काफ़ी लोगों ने है और सब्सक्राइब नहीं किया है, तो यार अगर आपको चीज़ें अच्छी लग रही हैं तो बिल्कुल आप शेयर भी करोगे और सब्सक्राइब भी है जो चैनल को करोगे, है ना। इतनी सारी चीज़ें बैक टू बैक आ रही है, तो मतलब आपकी डिमांड है जो एक के बाद एक आ रही है और हम उन सारी डिमांड्स को पूरा भी है जो कर रहे हैं। बट हमारी तो एक ही डिमांड है ना कि यार शेयर करो क्लास को, है ना। तो चलिए फिर अब क्लास को आगे बढ़ाते हैं और नंबर सिस्टम के पार्ट टू की यहाँ पर बात है जो करते हैं। पूरी कोशिश यहाँ पर ये रहने वाली है कि आप में से अगर किसी बच्चे ने नंबर सिस्टम का नाम पहली बार नहीं भी सुना है ना, तो वो भी बच्चा है जो इसके हर एक क्वेश्चन को यहाँ पर अटेम्प्ट कर पाए, क्योंकि तो ये पार्ट टू है तो बिल्कुल यहाँ पर कहेंगे कि आप पार्ट वन पहले करके आएंगे, उसके बाद में आप पार्ट टू को आकर के वॉच करेंगे, अदरवाइज़ चीज़ें उतने अच्छे तरीके से समझ में नहीं आएंगी। बट जिसको पार्ट वन पहले से पता है, बस वो पार्ट टू यानी कि फ्रैक्शन में थोड़ा सा हिचकिचाता है और यहाँ पर वो सीखने के लिए आए तो, तो भी कूल है। तो चलिए, तो फ्रैक्शनल की अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, तो देखो चीज़ें आप लोगों ने आधी कर रखी हैं, सिर्फ फ्रैक्शनल की बात है यहाँ पर। तो देखो बात यहाँ पर सिर्फ इतनी सी होगी, एक सेकंड रुकिएगा, हम्म, बात यहाँ सिर्फ इतनी सी होगी कि जैसे मेरे पास में पॉइंट टू थ्री फोर है तो इसकी बेस वैल्यू क्या है, दस है। तो मैं क्या करूँगी, बेस वैल्यू के साथ में अपॉन में minus one, minus two, minus three and so on तक है जो करते जाऊँगी। अब मैं जब इसको सॉल्व करूँगी तो ये मेरा एक बटे में हज़ार हो गया, एक बटे में सौ हो गया, एक बटे में दस हो गया, है ना। लेकिन जब हम पेपर में आने वाली चीज़ों की जो यहाँ पर बात कर लें, जैसे हमारे पास बाइनरी या ऑक्टल ये ज़्यादा आते हैं, तो देखो अब मेरे पास में वन ज़ीरो वन है, तो मैंने क्या किया, इधर के पॉइंट वाला हम सॉल्व करना सीख चुके हैं, बस बात है इधर वालों की। तो मेरे पास में एक ज़ीरो एक है, रेडिक्स क्या है इसके अंदर दो है, तो मैं क्या कर रही हूँ, दो की पावर माइनस वन, दो की पावर माइनस टू, दो की पावर माइनस थ्री। तो मैं जब इसको सॉल्व करती हूँ तो मेरे पास में दो की पावर माइनस वन का मतलब है वन अपॉन टू, यानी कि ज़ीरो पॉइंट फाइव की बात हो रही है। आ, अगर मैं बात करती हूँ दो की पावर दो की, तो मैं वन अपॉन फोर की बात कर रही हूँ, है ना। तो यानी कि हम यहाँ पर चल कर लेकर के चल रहे हैं पॉइंट पच्चीस। अगर मैं दो की पावर तीन की बात कर रही हूँ, माइनस थ्री की, सो दो की पावर माइनस तीन यानी कि मैं एक अपॉन आठ, तो यानी कि पॉइंट बारह और पाँच, ठीक है। तो मतलब ये वैसे भी आपको याद है जो हो जाएगा, राइट। अगर हम कहें कि भाई एक बटे दो को हम पॉइंट पाँच ज़ीरो लिखते हैं, ये हमारा पॉइंट पच्चीस है, ये हमारा आगे है, और आगे भी अगर हम चलते जाएंगे तो हमारे पास में point zero six two five है जो आ जाएगा। ये आपको याद हो जाएगा, ठीक है, आपको याद रखना भी है। अब जैसे ही मैंने इसको सॉल्व किया तो मेरे पास इस तरफ का हिस्सा है जो बन करके कुछ आ जाएगा वन ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर बात करूँ और लेकर के आऊँ तो देखो दो की पावर ज़ीरो का मतलब बेसिकली इतना हो गया कि हम किसी की भी पावर ज़ीरो करेंगे तो वो वन होगा। अगर मैं माइनस वन की बात कर रही हूँ तो यानी कि हम किसकी बात कर रहे हैं, वन अपॉन टू की बात कर रहे हैं, तो वन अपॉन टू यानी कि ज़ीरो पॉइंट फाइव, माइनस टू यानी कि पॉइंट हमारा टू फाइव है, यानी कि हम वन अपॉन फोर की बात कर रहे हैं, माइनस थ्री यानी कि मेरा one upon eight, zero point one two five. इतना याद कर लोगे तो भी कूल है, लेकिन अगर उससे नीचे भी कभी आ जाता है तो टू की पावर माइनस फोर और zero point zero six two five आगे तक भी है जो अगर एक सेफ पॉइंट के लिए याद रखना चाहते हो तो आप रख सकते हो, अदरवाइज इतने में हमारा काम है जो हो जाता है। अब अगर हम क्वेश्चंस की बात करें कि हम क्वेश्चंस को और कैसे किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, find the decimal equivalent of binary number. तो हमारे पास में ये हिस्सा है। अब इधर वाला हिस्सा हमें पता है, इधर वाला हिस्सा हमें पता है जब हमें अदर टू डेसिमल के अंदर कन्वर्ट करना होता है। तो अगर मैं इस हिस्से की बात करूं, ये हिस्सा हम लोग बहुत पहले कर चुके हैं, तो अगर मैं इस हिस्से की बात करूं और इसको करूं तो मेरे पास दो की पावर ज़ीरो, एक और दो। अब इसको सॉल्व करके हमारा ये आंसर आ रहा है, ये हम पार्ट वन में कर चुके थे। बात है इस वाले हिस्से की, बात अगर इस वाले वाले हिस्से की है तो यहाँ पर मेरे पास में जाएगा दो की पावर माइनस वन, दो की पावर माइनस टू, दो की पावर माइनस थ्री। तो यानी कि हमने कुछ इस प्रकार इस कदर से यहाँ पर चीज़ें मेंशन कर दी, राइट। अब अगर हम इसको ओपन सॉल्व है जो कर रहे हैं तो हमारे पास में देखिए कुछ इस प्रकार इस कदर से पॉइंट पाँच ज़ीरो, क्योंकि मल्टीप्लाई ज़ीरो होगा, पॉइंट एक सौ पच्चीस है ना, वन टू फाइव। बस इसको आप जोड़ लो और इधर आप जोड़ लो तो आपके पास में फाइनली जो आंसर आएगा वो सिक्स टू फाइव है जो होगा, ठीक है। मैंने कहा ना आपको, आपको याद दो की पावर माइनस एक, दो की पावर माइनस टू, दो की पावर माइनस थ्री, दो की पावर माइनस चार। तो मैं one upon two, one upon four, one upon eight और मेरे पास में वन अपॉन सोलह, यानी कि मैं पॉइंट पाँच की बात कर रही हूँ, पॉइंट टू फाइव की बात कर रही हूँ, पॉइंट वन टू फाइव की बात कर रहे हैं, Point zero six two five की बात कर रहे हैं। इतना याद रह जाएगा, है ना, क्योंकि यही रटी रटाई चीज़ें हैं जब हमारे पास बाइनरी के अंदर फ्रैक्शनल आता है, ठीक है। अब अगर हम दूसरे किसी हेक्साडेसिमल वगैरह की बात कर लेंगे तो हेक्सा में भी पैटर्न सेम रहेगा, लेकिन पावर ऑफ कोर्स चेंज हो जाएगी। पावर पावर नहीं चेंज होगी, मतलब बेस चेंज हो जाएगा, बिकॉज हेक्सा इज सिक्सटीन, तो हमारे पास में it will be something like that sixteen, जैसे ये टू भी है तो अगर मैं पॉइंट के इधर वाले हिस्से की बात करूँ तो सोलह की पावर ज़ीरो, सोलह की पावर एक, इसको सॉल्व करेंगे। अब इधर सोलह की पावर माइनस वन, सोलह की पावर माइनस टू, तो अगर मैं इसकी बात करूँगी तो मेरे पास में एक अपॉन में सोलह और यहाँ पर सोलह मल्टीप्लाई सोलह कितना हो गया दो सौ छप्पन। अगर यहाँ सोलह की पावर माइनस तीन होता तो हम सोलह को तीन बार मल्टीप्लाई कर लेते, ठीक है। तो हमारे पास one upon two five six आ गया। अब इसको सॉल्व कर लो तो हमारे पास ज़ीरो सेवन फाइव और ये समथिंग है, और इस प्रकार से हमारे पास चीज़ है जो आंसर आ जाएगी। बस आपको कैलकुलेट जोड़ना ही तो है खाली। अब अगर आगे चलते हैं, शॉर्टकट मेथड की बात करते हैं, तो हमारे पास में यहाँ पर देखिए मेरे को ऑक्टल से लेकर के बाइनरी में कन्वर्ट है जो करना है। तो ऑक्टल की बात आती है तो आपको तीन तीन पेयर याद आते हैं। कितने पेयर आते हैं? तीन तीन पेयर याद आते हैं। तो मैं क्या करने वाली हूँ कुछ यहाँ पर कि मैंने सोलह को निकाला, तो मैं अगर सोलह की बात करती हूँ तो मैं पाँच छः को अगर लिखती हूँ तो छः मेरा हो गया ये, और ये मेरा हो गया एक, तीन है ये, और ये मेरा पाँच है, है ना। तो हमने इसको ओपन करके रख दिया, बस हमारा आंसर है जो निकल गया, ठीक है। आंसर है जो हमारा निकल गया, इकट्ठा करके लिख दिया, ठीक है। अब आगे अगर हम लोग इसकी बात करेंगे कि सोलह बेस यानी कि हमारे चार चार बिट की बात होगी, तो डी को ओपन कर लो। डी क्या होगा हमारे पास में? डी हमारे पास में वन वन ज़ीरो वन है, सिक्स हमारे पास में वन वन ज़ीरो है, तो एक ज़ीरो की ज़रूरत पड़ रही है तो आप राइट में लगा दो, है ना। आ, उसके बाद में मैं तीन की बात कर रही हूँ तो मेरे पास वन वन है, इधर ज़ीरो की रिक्वायरमेंट पड़ेगी तो डबल ज़ीरो है। अब मैंने बी की बात करी तो वन ज़ीरो वन वन है। अब इसको इकट्ठा करके लिख दो चार बिट को एक साथ, है ना। पॉइंट वाली वैल्यू कुछ इस प्रकार से हो रही होगी। और अगर हमारे पास कुछ इस तरीके से आ रही होगी वैल्यू तो मेरे को यहाँ पर आठ है ना, तो यानी कि तीन तीन बिट का नज़र है जो रखना पड़ेगा। तो मैं यहीं से स्टार्ट करूँगी इधर की तरफ और यहीं से स्टार्ट करूँगी इधर की तरफ। तो तीन तीन बिट के मैंने पेयर यहाँ पर बना लिया, ठीक है। तो इधर मैं क्या करूँगी, दो ज़ीरो है जो लगा दूंगी। अब इधर भी तीन तीन बिट के पेयर हैं जो लग गए, ठीक है। अब देख लो इनको क्या बोलते हैं। अब ये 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 मेरे निकल करके आ गए। अब इसको मैंने क्या बोला, चार, ये मेरा सिक्स है, ये मेरा वन है, तीन है, पाँच है, बस एक साथ लिख दो। अब यहाँ पर अब मेरे को सोलह बिट की बात करनी है तो यानी कि चार चार के पेयर हैं जो बनाने हैं। कितनों के? चार चार के पेयर बनाएंगे। आ, एक दो तीन चार।
राइट। तो आपके कुछ इस प्रकार से चार चार के पेयर हैं जो बन जाएंगे। अब इसको ओपन करके देख लो, ये हमारा ए होगा, तीन होगा, बी होगा और सिक्स होगा, है ना। इसको इकट्ठा करके लिख दो, राइट। ओके, तो अब हम चलते हैं आगे वाले सेक्शन में, जहां पर हम क्या करेंगे, डेसिमल टू अदर में करेंगे। तो डेसिमल टू अदर वाले मेथड में हम क्या करते थे, अगर आपको याद हो तो हम डिवाइड मेथड यूज करते थे, वही करेंगे। लेकिन जब पॉइंट वाले पोर्शन की बात आएगी तो यहाँ पर हम लोग एक टेक्निक के अंदर थोड़ा सा चेंज कर रहे होंगे। तो थोड़ा सा चेंज क्या करना है कि मुझे दो बेस में कन्वर्ट करना है ना, तो मैं क्या करूँगी, इसको याद रख लेना, यहाँ फ्रैक्शनल पार्ट है, यहाँ फ्रैक्शन का मल्टीप्लाई टू के साथ होगा, यहाँ रिमाइंडर रखेंगे और यहाँ पर इंटीजर वाला पोर्शन है जिसको हम रख रहे होंगे। जैसे कि हमने सबसे पहले यहाँ पर क्या निकाला कि one point eight one two five हमने ले लिया, उसको मल्टीप्लाई टू किया तो हमारे पास ये चीज़ बच रही है, ये इसका इंटीजर पोर्शन इधर रख दिया, फ्रैक्शनल वाला पोर्शन यहाँ रख दिया। अब इस सिक्स टू फाइव को उठाया, ठीक है, हमने यहाँ रखा, इस सिक्स टू फाइव को मैंने दो के साथ मल्टीप्लाई किया तो मेरे पास में आया one two five, one point two five, मतलब इसका वन मैंने साइड में रखा यहाँ पर, ज़ीरो सॉरी पॉइंट टू फाइव है जिसको मैंने यहाँ ले लिया। अब पॉइंट टू फाइव को मैं इधर लेकर के आऊँगी, उसको दो से मल्टीप्लाई करूँगी, ठीक है, हमारे पास आएगा पॉइंट फाइव ज़ीरो, ठीक है। अब इधर यानी कि ज़ीरो है तो ज़ीरो को आपने इधर लिख दिया, अब पॉइंट फाइव ज़ीरो है तो इसको मैं लेकर के आ गई इधर। अब इसको मैंने दो से मल्टीप्लाई किया, ठीक है, तो मेरे पास वन पॉइंट ज़ीरो आ रहा है। इधर मैंने ज़ीरो रखा, इधर मैंने वन भेज दिया। अब आपको ये इस तरीके से करना है, आपको ऊपर से इसको काउंट करना है, यानी कि one one zero one, one one zero one हमारा आंसर हो जाएगा किसका, इसका। आगे चलते थोड़ा सा, ठीक है। अब ये आपको करते जाना है मल्टीप्लिकेशन जब तक आपके पास में यहाँ रिमाइंडर में ज़ीरो नहीं आ जाता। पेपर में टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि अगर आपको कोई बड़ा सा नंबर आ गया, पेपर में हमेशा वही चीज़ें आएंगी, वही नंबर होगा जो लगभग आपका बन जाएगा चार पांच बार ट्राई करने के बाद भी, ठीक है। ओके, अब आगे चलते हैं। अब मैंने दस बेस ले लिया यहाँ पर, यानी कि मेरा डेसिमल है, डेसिमल टू मुझे ऑक्टल के अंदर करना है। तो बात सिर्फ वही होगी जो हम अभी तक कर रहे हैं। देखो डेसिमल टू अदर में हम लोग नॉर्मली क्या मेथड यूज़ कर रहे थे, बिना पॉइंट वाली वैल्यू का हम लोग डिवाइड मेथड यूज़ कर रहे थे ना। ये वाली जो चीज़ आपने अपनानी है ये पॉइंट वाले सेक्शन के लिए अपनानी है, ठीक है। ओके, तो अब मैंने क्या किया, इसको यहाँ ले लिया, इसको मल्टीप्लाई एट किया। क्यों एट? क्योंकि आपको एट बेस में कन्वर्ट करना है ना। सिक्स पॉइंट फाइव आया, इसका फाइव यहाँ रख लिया, सिक्स आगे भेज दिया, इसको मैंने रख लिया। देन मैं पॉइंट फाइव को ले रही हूँ और आठ से मल्टीप्लाई करूँगी, ठीक है, चालीस यानी कि पॉइंट फोर पॉइंट ज़ीरो है, ज़ीरो इधर किया, सिक्स इधर रखा। तो अब ऐसे हम लोग चूज़ करेंगे सिक्स और फोर, ठीक है। तो यानी कि मैं इसको क्या बोलूँगी, सिक्स फोर, और इसकी जो बेस वैल्यू है वो कितनी है, आठ।
ठीक है। अब जैसे 16 बेस की बात आ गई तो 16 बेस वाले को क्या करोगे, इसको मैंने कुछ यहाँ पर रखा, इसको मैंने 16 से मल्टीप्लाई किया तो 13, यहाँ 0 है, यहाँ 13 है, 13 को हम लोग क्या बोलते हैं, डी, तो डी सिक्सटीन, है ना। अब अगर हम बात करेंगे 6, अगर कोई भी आ जाए, मतलब मैंने आपको पिछली क्लास में भी बताया था कि अगर कोई भी बेस वैल्यू आ जाती है, कोई भी बेस वैल्यू, तो घबराना नहीं है, चीज़ें वैसे ही होंगी। Decimal to other, other to decimal, other to other, चीज़ें उसी तरीके से हो रही है, बेस वैल्यू बदल रही है, इट्स ओके। अब कहने का मतलब है कि अगर मैं इसकी बात करूँगी 825 की, हम ले रहे हैं, इसको 6 से मल्टीप्लाई किया, रिमाइंडर सेक्शन यहाँ रखा, इंटीजर पोर्शन यहाँ रखा। अब <coughs> रिमाइंडर वाला पोर्शन 875 को 6 से मल्टीप्लाई करके इतना आया <coughs> 525, है ना। उसका रिमाइंडर पोर्शन यहाँ रखा, इंटीजर इधर खिसका दिया। अब पॉइंट पच्चीस है, पॉइंट पच्चीस को 6 से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, वन पॉइंट फाइव आया, 1 इधर गया, 5 इधर गया, 5 मैंने इधर रखा, 5 को 6 से किया तो 3.0 आया, 0 मैंने रिमाइंडर सेक्शन में रख दिया, 3 आगे रख दिया। अब 4513 है जो हमारे पास में आंसर आ जाएगा। अब अगर आपके पास में पूरा क्वेश्चन आ जाए तो पूरा क्वेश्चन किस प्रकार से सॉल्व करोगे, तो पूरे क्वेश्चन के अंदर हम कुछ इस तरीके से जैसे हम पहले कर रहे थे, तो मेरे पास इसको मैंने अलग सॉल्व करना है, तो मेरे पास 312 है, तो मैं यहाँ पर इस सेक्शन में क्वेश्चन रखूंगी, इस सेक्शन में रिमाइंडर रखूंगी, है ना, 156 और रिमाइंडर बच रहा है 0, फिर 2 से किया तो 78 रिमाइंडर बच रहा है 0, 39 रिमाइंडर इज 0, 19 रिमाइंडर इज 1, फिर मेरा 9 से गया तो रिमाइंडर इज 1, फिर मेरा 4 से गया रिमाइंडर इज 1, 0 रिमाइंडर आ रहा है, ठीक है। और अब मैं क्या करूंगी, इसको इस तरीके से पूरा लिख लूंगी, है ना, तो मेरा 1 0 0 1 1 1 0 0 0 आ गया, आ गया, आ गया। अब इधर वाले सेक्शन की बात करोगे तो इधर वाले को फिर वैसे ही लिखेंगे, तो ये 625 है, इसको मल्टीप्लाई 2 किया तो ये आया, इसका 250 इधर रखा, एक आगे भेज दिया, 250 को हम आगे लेकर के गए। अब इसको क्या करेंगे, मल्टीप्लाई 2 करेंगे, 500, 500 इधर गया, 0 इधर आया, फिर 500 को मैंने मल्टीप्लाई किया 2 के साथ में, वन ट्रिपल ज़ीरो रिमाइंडर मैंने यहाँ रख दिया, 1 इधर भेज दिया, ठीक है। अब पूरा पूरा हो गया, जब तक रिमाइंडर नहीं 0 आता तब तक करना था। अब मैं ऊपर से लेकर नीचे लेकर के आऊँगी तो 101 मेरा आंसर है जो यहाँ पर आ जाएगा। इसको फुल फ्लैज इस तरीके से लिख देंगे, ठीक है, राइट। तो ये इस तरीके से चीज़ें आपकी होंगी, मैंने पीपीटी के थ्रू अच्छे तरीके से आपको चीज़ें बता दी हैं। अब यहाँ पर इस क्वेश्चंस को अगर हम देखेंगे तो कहते हैं कि which of the most significant bit, आपको ये याद रखना है कि मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट कौन सी होती है। ये जो हमारी लेफ्ट वाली आ रही है, लेफ्ट मोस्ट आ रही है ना, ये ज़ीरो, तो इसको हम लोग मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट के नाम से जानते हैं। अगर लीस्ट सिग्निफिकेंट बोला होता तो हम ये राइट वाली की तरफ जा रहे होते, तो यहाँ पर जो भी है आपके पास में 1 आ रहा है तो 1 इज योर आंसर. अब ये कहते हैं equivalent binary number of decimal 0.25। अब इसमें थोड़ा सा टाइम लो और इस चीज़ को करके देखो कि इसका आंसर है जो बेसिकली क्या आ सकता है।
देखो तो <clears throat> आप जितनी देर में करो हम उतनी देर में देखते हैं हमें किसका मैसेज आया है। ओके, तो आपने कर लिया पॉइंट टू फाइव है ना, तो मेरा पॉइंट टू फाइव है जिसको ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन बोला है। अगले की बात करेंगे, कहता है कि which of the following mathematical operation is use to convert decimal with fractional part. कोई डेसिमल है with fractional part only like zero point one two five, only लिखा हुआ है, ठीक है, मतलब आपको डेसिमल टू अदर में चीज़ पूछी गई है, ठीक है, और ओनली पूछा है अगर फ्रैक्शनल पार्ट की बात हो रही है तो आपके पास में वन टू फाइव है, तो आप यहाँ पर जो है आ, कौन सा मेथड यूज़ करते हैं, ऐड, सब्ट्रैक्ट, डिवीज़न, मल्टीप्लिकेशन। तो देखो अगर मुझे डेसिमल टू अदर जाना है तो हम डिवाइड मेथड यूज़ कर रहे होते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर पॉइंट की बात कर रही हूँ फ्रैक्शनल की, तो हम मल्टीप्लिकेशन मेथड को यहाँ पर यूज़ कर रहे होंगे। आगे चलते हैं, to convert decimal number 0.675 to octal we will multiply the fractional part by fractional part by, okay, decimal number है आपके पास में, तो मुझे क्या करना है, डेसिमल टू ऑक्टल के अंदर है जो जाना है, है ना। और अगर हम आ, बिना पॉइंट की बात कर रहे होते तो हम डिवाइड मेथड चल रहे होते, लेकिन अब मैं क्या करूँगी यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन मेथड है जो करने वाली हूँ, ठीक है। तो अब इसने मुझसे क्या पूछा है, we will multiply the fractional part by eight, eight के साथ। क्यों एट के साथ में, क्योंकि ये ऑक्टल है ना मेरे पास, ठीक है, तो मैं इसमें ऑक्टल में मल्टीप्लाई है जो करूँगी। टू कन्वर्ट बाइनरी नंबर, ठीक है, टू ऑक्टल, मुझे ऑक्टल है तो यानी कि तीन तीन बिट का ध्यान रखना होगा, थोड़ा सा सोचो। अब हम इसी पॉइंट से चलेंगे इस तरफ और इसी पॉइंट से चलेंगे इस तरफ, इस तरीके से, है ना। तो तीन बिट है, इसको निकालेंगे, इसको निकालेंगे, इसको। तो मैंने ये क्या किया, राइट से स्टार्ट कर दिया और यहाँ पर मैंने लेफ्ट से स्टार्ट कर दिया, तीन तीन बिट, यहाँ ज़ीरो लगा देंगे, ठीक है। तो आप कहाँ से स्टार्ट हो रहे हो, बोले तो राइट, और यहाँ फ्रैक्शनल के बाद में बोले तो लेफ्ट। क्या हम सही जा रहे हैं? तो हम राइट से लेफ्ट की तरफ और लेफ्ट से राइट की तरफ मूव हो रहे हैं। आगे वाले की बात करेंगे तो हमें क्या करना है, बाइनरी नंबर और हमें ऑक्टल के अंदर बताना है। तो मेरे पास ये नंबर है कुछ one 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 zero one zero one. आप भी इसको सॉल्व करके देखो। तो तीन तीन बिट करना है, तीन बिट और तीन बिट और तीन बिट, ये एक है, ये पाँच है और बीच में हमारे पास छः है, ठीक है। तो एक सौ पैंसठ। आगे की बात करेंगे हम लोग तो डेसिमल है हमारे पास में, बाइनरी के अंदर हम कर रहे होंगे तो क्या कर रहे हैं, बाइनरी टू डेसिमल कर रहे हैं, तो मुझे डेसिमल में बताना है, तो हम लोग मल्टीप्लिकेशन मेथड कर रहे होंगे, है ना। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगी, एक और दो तो चार, हाँ चार के बाद में एक, दो, दो, चार, सोलह सोलह, बत्तीस बत्तीस और बत्तीस और चौंसठ, है ना। तो मेरे पास चौंसठ, बत्तीस और बीस और एक, तो कितना हुआ, चार पाँच छः सात, छः तीन नौ, दस ग्यारह, है ना, एक सौ सतारह। ठीक है, आगे चलेंगे तो कहता है hexadecimal number equivalent to binary number. तो आप ऊपर वाला समझ में आया कि नहीं आया? पहले तो देखो ये वाला कुछ नहीं, मैंने बस इसको ओपन करके रख लिया, तो कितना है एक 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 ज़ीरो वन और ज़ीरो वन, है ना। तो एक से स्टार्ट किया, दो चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूना बत्तीस, बत्तीस और चौंसठ, है ना। ठीक है, तो अब बस आपने क्या किया, इसको कट करना है। अब बाकी बचा हुआ जोड़ दो, ये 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 ये, है ना। तो आपके पास में मतलब इसको भी हटा दो लाइन से, इसको भी हटा दो, तो कितना बचा एक सौ सतारह, वन वन सेवन। ठीक है, अदरवाइज जो मेथड हमने आपको बताया उससे भी आप कर सकते हो। तो अब इसमें क्या चीज़ आ रही थी, हमने खैर इसको बता ही दिया इसका आंसर, बट फिर भी हम करेंगे तो हेक्साडेसिमल टू हमारे पास में कितना आ रहा है, बाइनरी टू हेक्साडेसिमल अगर हमें बताना है। ठीक है, तो मेरे पास एक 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 ज़ीरो वन ज़ीरो वन, तो मैं चार चार बिट यहाँ पर करूँगी, तो ये हो जाएगा पाँच और ये हो जाएगा सात, तो पचहत्तर। ठीक है, तो ये हमारी आज की चीज़ें थी। और यहाँ पर हमारा बाइनरी नंबर एक बार ख़त्म होता है, एक बार का मतलब है कि कंप्लीट हम लोग यहाँ पर कर चुके हैं। और इसके बाद में मैं आपको इसकी टेस्ट चीज़ें हैं जो कराऊंगी, यानी कि आपको इसके क्वेश्चन है जो कराऊंगी। ठीक है, तो आप पार्ट वन एंड पार्ट टू दोनों को देखिएगा, पहले पार्ट देख लो वन, उसके बाद में आप पार्ट टू के ऊपर है जो बिल्कुल आना, क्योंकि इसमें फ्रैक्शनल पॉइंट वाली चीज़ें हैं जो होने हो रही हैं। ठीक है, तो चलिए फिर मिलते हैं आपको अगली क्लास के अंदर। Thank you so much and bye bye, God bless you. ठीक है।